हेलो दोस्तों सो इस कोर्स में हम देखेंगे वाइस रॉइस ऑफ इंडिया और उनके कंट्रिबूशन्स ठीक है सो यह यूपीएसे प्रिलिम्स के लिए बहुत इंपॉटेंट है और थोड़े बहुत आपको चीजें पता होनी चीज हो जैसा कि मैं आपको थोड़ा सा कर ब्र प्रेड करना है और आपको माल खरीद के यौरप लाना है ठीक है लेकिन 1765 आते आते जो कंपनी एक ट्रेडिंग कंपनी हुआ करती थी उसको रिवेन्यू राइड्स भी मिलने लग गए ठीक है फिर उसके बाद वो जो है मतलब वहां से क्या हुआ कि पुरी तरीके से उनका जो ट्रेडिंग फंक्शन है वो फिर धीरे धीरे वो जो है पॉलिटिकल होता गया और फिर उन्होंने इंडिया पे राज करना है स्टार्ट किया तो वाइस रॉइस और गर्णर जनरल जो थे वो हैड होते थे उसके जो ब्रिटिस एड्मिनिस्टेशन है ठीक है इसलिए इ वाइस रॉय था वो सबसे पहले का फ़र्म हुआ 1773 में जो दा कंपनी रूल बेसिकली स्टार्ट हुथा है रेगुलेडिंग एक्ट ऑफ 1773 वहां से बेसिकली गर्नर ऑफ बेंगॉल जो थे उसको जो है गवर्नर जनरल ऑफ बेंगॉल करके डेजिगनेट कर दिया गया ठी ठीक है तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि वाइस रॉय जो है वो हैड हुआ करता था ओके सो इस इंडिया कंपनी के जितने भी अधर ऑफ इस थे उनको भी यह सुपर्वाइस करते थे ठीक सो 1833 का जो एक्ट था चार्टर एक्ट उसमें क्या किया गया कि जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे उसको गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया गया और उनको पूरी सिविल और मिलिटरी पावर दे दी गई ठीक है सो कूल मिला कि 1833 के एक्ट से गर्मेंट ऑफ इंडिया बेसिकली पूरी जो अथारिटी थी वो ब्रिटिशर्स को मिल गई ओके और लॉड विलियम बैंटिक जो है वो पहले गवर्नर जनरल बने इंडिया के है ठीक है और पहले गवर्नर जनरल जो है कंपनी के वो कौन थे वारेन हेस्टिंग्स जो की 1773 से बने ठीक है 1858 आते आते इंडिया पूरी तरीके से ब्रिटिश अद्मिनिस्टेशन के कंट्रोल में आ चुका था अब हम देखते हैं कुछ इंपॉर्टेट परस्नालिटी जो रॉबर्ट क्लाइव से स्टार करते हैं सो रॉबर्ट क्लाइ के बारे में अगर आपको जानना है तो you can ask me I'll share you the link in the comment section मैंने इसके उपर लेसन बनाया हुआ है ठीक है सो बैटल ओफ प्लासी के लिए ये responsible है और साथी साथ इनोंने एक society of trade established की थी 1765 में with monopoly of trade in salt and tobacco को जिससे की क्या होगा कि भाई to support companies official who were otherwise indulging in private trades या फिर bribery तो कुल मिलाके जो है dual system of governance की शुरुआत की थी बेंगॉल में Robert Clive ने Robert Clive के बारे में बस इतनी चीज़ें आपको पता हो जानी चाहिए तो कोई भी question आए तो आप इसको attempt कर सकते हैं अब हम बात करते हैं Warren Hastings की so Warren Hastings जो है वो governor general of India पहले जो basically company के बने थे 1773 से so okay so he although he joined as governor of the presidency of Fort William in April 1772 से यह उन्होंने start कर दिया था तो जो dual system मैंने आपको बताया कि भी Robert Clive ने रखा था उस dual system को इन्होंने खतम किया और नवाव बंगॉल जो थे उनकी pension को इन्होंने काटी और half करी ठीक है और साथी साथ भी एक payment of tribute का एक system चलता था जो कि Delhi emperor को देना पड़ता था शाह आलम टू उस टाइम थे सो उस system उस सिलसिले को भी इन्होंने खतम किया कि भाई आप कोई payment of tribute नहीं रही जाएगी ठीक है because his territories were sacked by Marathas ठीक है उसकी जो भी territories थी वो Marathas ने ले ली थी और अब वो सिर्फ नाम का emperor हुआ करता था इसलिए ठीक है and also he moved treasury from मुर्शीदाबाद to Calcutta hence making it safe from Marathas ठीक है तो मुर्शीदाबाद में जो इनकी treasury हुई हुआ करती थी company की उसको इन्होंने Calcutta shift किया जिससे की वो Marathas से Marathas से दूर रहे और सुरक्चित रहे He was responsible for trial of Maharaja Nand Kumar who made accusations against the governor general but was in turn accused of forgery and hanged for it ठीक है तो यह कोई इतना खास important point है नहीं तो Lord basically Warren Hastings के बारे में यह दो चार चीज़े हैं जो की थोड़ी बहुत important है और साथी साथ Warren Hastings ने judicial reform भी लाये थे तो दिवानी अदालत फौजदारी अदालत यह सारे चीज़ें उन्होंने 1772 में establish की थी ठीक है तो जो दिवानी अदालत हुआ करती थी वो English collector उसके president हुआ करते थे और जो फौजदारी अदालत थी उसे Indian officers जो की काजी मुफ्ती हुआ करते थे वो उसको preside करते थे दोनों जो courts थी वो basically Calcutta में establish की गई थी fine so Asiatic Society of Bengal भी जो है वो form की गई थी इसी time में with the support and encouragement of Warren Hastings on 15th January 1784 by Sir William Jones ठीक है सो यह William Jones एक British lawyer and orientalist थे जिन्होंने oriental studies को encourage करने के लिए यह किया Treaty of Banneris 1773 and 1775 was signed under Warren Hastings ठीक है and he was charged in house of Lords of Britain for his wrongdoings like the Rohella Wall trial and फलान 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 ठीक है सो इन्हें impeach भी किया गया था ओके सो यह corruption के लिए impeach हुए थे और फिर 1795 में ही जो है इनको वहां से छूट मिली थी जो भी charges थे ओके सो डूरिंग हेस्टिंग रीन्स Manus law was translated into English as code of Gento laws okay so first Indian newspaper भी इन्ही के दौरान में publish हुआ जिसे Bengal gadget कहा जाता है and Jonathan Deccan established new Sanskrit school so यह कुछ important points है John Macpherson यह उतना important नहीं है basically एक साल 1785 से 86 की बीच में रहे थे okay so acting governor general being senior official of officer of council and no war took place और फिर यह उतना कोई important है नहीं बस नाम के लिए मैंने include किया Cornwallis okay so Cornwallis जो है यह भी एक फिर important personality हो जाते हैं 1786 से 1793 तक यह governor general थे okay so इनके पास land settlement policy का charge भी था ठीक है और फिर उसके बाद जो Pits India act आया था आपको पता यह 1784 का तो यह सारी चीजें हुई थी so administrative reform की अगर बात करें तो इन्होंने company के servants की salary बढ़ा दी he reserved all higher posts in administration for European okay जितने भी higher posts है वो European के लिए reserve रख दिये because इनका कहना था कि भई जो यहां के native local people है इनका कुछ नहीं कर सकते यह उची post like है नहीं during this rule district was divided into thanas and spectre was made in charge of each thana यह तो बहुत self-explanatory है और superintendent of police जो SP की post है वो create की गई थी इनके cornwallis के जमाने में तो यह बहुत ही important एक point है ठीक है और साथ ही साथ जो collector को power दी जाती है concentration of power जो है वो collector को भी दी गई थी और कुल में लाके कई सारी judicial reforms भी cornwallis के time में हुए थे और एक cornwallis code आया था okay so judicial reform जो थे वो सारे cornwallis code of 1793 में documented थे fine so जैसा कि मैंने आपको बताया यह जो एक body of legislation थी 1793 में enact की गई थी by east india company to improve the governance okay so जो भी इनकी territory से इंडिया में उसको improve करने के लिए उसके governance को improve करने के लिए यह cornwallis code था okay जमिदार had to let go of all police powers and it was given to English magistrates ठीक और साथ ही साथ बैने आपको जैसा कि बताया कि भाई judicial system को sort out करते हुए इन्होंने क्या कि जाकि courts set up किये different levels में lower courts, appellate courts and separation of revenue administration from judicial administration revenue काम अलग, judicial काम अलग पुरा जो है उसको एक तरीके से separate कर दिया brought land taxation reform जिसे हम permanent settlement reform of Bengal भी कहते हैं साथ ही साथ एक Sanskrit college की स्थापना हुई थी हिंदूों के लिए बनारस में 1790 में जिसे अभी government college of Sanskrit के नाम से जाना जाता है ओके और एक minting press भी कलकटा में standard और reliable currency के लिए इन्होंने established की थी और cornwallis ने civil services in India की शुरुवात की थी ठीक है तो यह बहुत सी ज्यादा important है ओके यह बिलकुल आप भूलना मत यह याद रखना ठीक है so moving ahead sir john shore so यह john shore और यह जो भी है एल्यूड कलार के नौट नौट इंबॉर्टन बट नाम याद रख लो तो 1793 से 1798 john shore थे और उतना कोई खास eventful नहीं रहा battle of karda 1795 में निजाम और मराथा के बीच में हुआ था ठीक है और साथ ही साथ यह board of revenue को प्रेसिडेंट भी थे तो permanent settlement जो 1793 का था उसमें भी इनकी थोड़ी बहुत भूमी का थी और बस इतन नहीं है एल्यूड क्लार्क भी 1798 से में 1798 दो तिन महने के लिए रहे थे तो not that important अब हम बात करते हैं lord wellesley की so wellesley 1798 से 1805 थे subsidiary alliance okay so subsidiary alliance introduced किया था lord wellesley ने ठीक है fourth anglo-mysore ward जो है हुआ था जहां पर टीपु सुल्तान को British army ने हरा दिया था and his dominions was divided half divided between निजाम and British okay so टीपु सुल्तान की जो territories थी उसे निजाम और Britishers के बीच में आधा आधा बाट दिया गया और साथी साथ presidency of madras create किया गया था इनके रिन में ठीक है and he also founded Fort William College in Calcutta so subsidiary alliance जो है यह जो है most important है so I hope कि आपको subsidiary alliance के बारे में पता ही होगा यहां पर मैं इस चीज को assume कर रहा हूं ठीक है so अभी तक इस lesson में इतना ही next lesson में हम और भी vice royce के बारे में जानेंगे so thanks for watching this have awesome day hello friends so हम continue करेंगे vice royce of India और उनके contributions को ठीक है so Lord Dalhousie से हम start करते हैं so 8 साल का इनका कारेकाल था और और Lord Dalhousie जो थे वो youngest governor general of India थे ठीक है 36 साल की age में उन्होंने अपना कारेबार समाला था और उनका जो eight year का जो ruling period था वो सबसे greatest माना जाता है ठीक है so he introduced the policy of doctrine of lapse ठीक है so doctrine of lapse जो है वो बहुत ही ज्यादा मतलब subsidiary alliance और doctrine of lapse यह बहुत ही ज्यादा important था so subsidiary alliance Wellesley के time हुआ था और doctrine of lapse डलhousie के time ठीक है so doctrine of lapse इन्होंने introduce किया he commanded second Burmese war and captured various parts of Burma और साथी साथ कई सारे educational reforms Lord Dalhousie ने किये थे okay so sir Charles Wood जो थे president of board of control उन्होंने कुछ various changes उन्होंने recommend किये थे in structure of education system जिसे हम Woods Dispatch के नाम से भी जानते है so अकर आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा Woods Dispatch के बारे में okay so Lord Dalhousie ने काफी सारे educational reforms इस recommendation के तहत implement भी किये so examining bodies similar to London University were opened in 1857 ठीक है so Calcutta, Bombay और Madras में ये open की गई और पहली railway communication के link 1855 में इनके ही कारेकाल के दौरान complete हुई थी to serve for strategical needs and commercial developments okay और साथ ही साथ जो private enterprise थे उनको encourage किया गया कि वो railway को develop करें इंडिया में और कई सारे infrastructure के काम जो है Dalhousie के tenure में किये गए for example Gengis Canal okay so ये Canal complete किया गया था 1854 में liberal contributions were made for metal roads and bridges ठीक है एक post office act of 1854 के तहर director general was made in charge to supervise the work of establishing post offices so ये उतना जादा important है नहीं ये point Dalhousie ने ही headquarters जो था Bengal artillery का उसको Calcutta से merit shift किया okay और electric telegraph system डलhousie के time introduced हुआ गोर्खा regiment create किया गया वीडो remarriage act पास हुआ female infanticide जो है वो पूरी तरीके से अभी भी ऐसा नहीं है कि Bantic के time खताम हो गया तो आगे आने वाले भी जो governor generals थे उन्होंने भी female infanticide को खतम करने का काम किया मतलब उसमें सहयोग किया और साथी साथ जो human killings की जो practice थी by the cons of Urisa, madras and central provinces भही वो क्या करते थे कि soil की fertility को बढ़ाने के लिए इंसानों को इमार दे रहे थे सो उसको उस practice को भी उन्होंने खतम की religious disability act जो है वो 1850 में पास किया गया था which ensure that even after converting religion one is valid for ancestral properties ठीक है जो भी बाप दादा की property है उसका अधिकार आपको रहेगा अगर आप धर्म परिवर्तन भी कर लेते हो उसे मतलब कोई फरक नहीं पड़ेगा इंजीनरिंग कॉलेज एट रूड की वह सेट अप ठीक है so Thompson College of Civil Engineering जो उस टाइम लिफटनेंट गवर्नर थे James Thompson उन्होंने सेट अप किया था So Lord Dalhousie का कुछ important basically कारेभाल था So postal reforms इन्होंने की एक टेलीग्राफ का काम किया Education का काम किया और Public Works Department पे मैंने जैसे आपको बताया Ganga Canal और यह सारी चीज़ें हुई और फिर साथ में आपका Doctrine of Laps ठीक अब आगे बढ़ते हैं Lord Canning So 6 साल तक 1856 से 62 तक यह रह So इन्होंने भी कई सारी universities Calcutta, Madras और Bombay में established की और साथी साथ इनके ही टाइम में 1857 का जो म्यूटिनी सिपॉय म्यूटिनी जिसे हम कहते हैं जो आजादी की एक तरीके से पहली लड़ाई थी वह हुआ था Okay, so he was basically Canning ही जो थे वह आकरी Governor General और पहले वाइसरोय बने ठीक है क्योंकि 1858 से पूरा British सामराजे के कंट्रोल में इंडिया आ चुका था Okay, और Government of India Act 1858 पास किया गया बहादुर्शाह II उन्हें रंगून भेज दिया गया था भी ट्रीजरी के चार्जेस के लिए ठीक, Doctrine of Labs जो इनके पिछले डेल हाउजी ने स्टार्ट की थी उसको इन्होंने विड्रॉक कि 1858 में क्योंकि उनको लगा कि 1857 में जो भी अभी unrest हुआ है, जो अभी मारधार हुई है हो सकता है, उसमें भी Doctrine of Labs अकर मैं हटा दूँ तो कुछ शांती मिले, उके universities established की गई, मैंने आपको बताया income tax introduced किया गया था experimental basis में यह बहुत important है, ठीक है और साथ ही साथ canning के time में ही Indian Penal Code की enactment हुई थी उके, इंडियन Council Act और साथ ही साथ जो Code of Criminal Procedure है, वो सारी चीज़े canning के time में ही हुआ था ओके, यह बहुत important है और Bengal Rent Act of 1859 was passed after 66 years of Permanent Settlement Act of Bengal ठीक है, Lord Elgin 1, so not that important 1865 से 1661 साल रहे वहाभी movement जो है, इनके time में खतम हुआ था, फिर Robert Napier रहे थे 1863 November से December एक मैने के लिए, उसके Sir William Denison Okay, so William Denison भी जादा time तक के लिए नहीं रहे withdrawal of troops involved in Sitana, so not that important, फिर हम बात करेंगे, John Lawrence की Okay, so John Lawrence जो है, वो basically आपका 63 से 1863 से 1869 तक थे, so यहाँ पर थोड़ी सी printing mistake है, आप इसको ठीक कर लिजेगा So Bhutan War वो इनके time में लड़ी गई थी British India और Bhutan की बीच में जो की खतम हुई थी by signing the treaty of Sinjula, ठीक है, और साथी साथ इंडिया और Europe की बीच में टेलिग्राफिक लाइन ओपन की गई Okay, और जो Great Famine of Urisa, Rajaputana and Bundelkhan took place which led to formation of Famine Commission पूरी भूख मरी और सब कुछ मतलब जिसे हम Sea of Calamity के नाम से जानते हैं वो हुआ था है ना, और साथी साथ यॉरॉप से टेलिग्राफिक कम्यूनिकेशन की शुरुवात हुई थी और एक Masterly Inactivity Policy follow की गई थी कि भाई अफगानिस्तान में हम intervene नहीं करेंगे, ओके पॉर्टिंट चीजें थी Lawrence के टाइम थे Lord Mayo 1869 से 1872 थे Lord Mayo ने क्या किया था State Railway का सिस्टम जो है इनों ने शुरुवात की थी और Statistical Survey of India Hunter के अंदर में इनके दुरान ही और्गनाईज हुई थी पहली census कब हुई थी 1872 में पहली census 1872 में हुई थी उस टाइम Lord Mayo ही थे आपके वाइसरोय ठीक है तो famous Mayo College जो है अजमेर में established की गई थी इनके दुवारा to give quality education He worked towards consolidating India's frontiers and finances जो भी finance frontiers हैं उन सब को consolidate करने का भी इनोंने काम किया और बाद में इनकी हत्याह कर दी गई थी पोर्ट ब्लेयर में शेर अली अफ्रीदी द्वारा so not that important जॉन्स ट्रेची यह भी जादा टाइम तक के लिए नहीं रहे फिर Lord Napier नाम आप बस देख लो फिर Lord Northbrook कुका रिवॉल्ट सबसे major important जो है 1872 पंजाब में कुका रिवॉल्ट हुआ था इनके दौरान इनके कारेकाल के दौरान और Indian Meteorological Department जो है 1875 में फॉर्म हुई थी जो आप देखते हो मानसून वगरा प्रेडिक्ट करते हैं फिर income tax ओके सो जो Lord Canning में के टाइम में जो मैंने आपको बताया कि भई एक्सपेरिमेंटल बेसिस में इंकम टेक्स इंपोस किया गया था वो यहाँ पे Lord Northbrook ने abolish कर दिया बुक यह बुक सॉरी नौट बुक यह ठीक कर लो ओके और बिहार फेमाई 1873-74 का हुआ था Lord Litton So Lord Litton 1876-18808 तक रहे सबसे इंपोर्टेंट बात जो Litton के टाइम में हुई थी वो थी वर्ना कुलर प्रेस एक्ट ओके यह पास ओन की गई थी to curb freedom of Indian press and right to criticize British British policies ओके और पहली फेमाईन कमिशन की जो appointment है वो इनके टाइम में हुई थी under Sir Richard Strachey ओके तो यह सारी चीजें कुछ हुई थी और साथी साथ Second Anglo-Afghan War British Raj और Emirates of Afghanistan के बीच लड़ी गई Treaty of Gundamak 1879 Mohamed Yaqub Khan और British Forces के बीच में साइन हुआ था और Indian Arms Act of 1878 ओके यह कुछ important points है इसको आप slide format में भी जाके पढ़ सकते हैं और इन्हें याद करने की कोशिश कर सकते हैं Then Lord Litton So Lord Litton ने क्या किया था Lord Litton के टाइम में भी भी फ्यमाइन और पूरा मतलब भूक मरी का आलम South India में था Royal Titles Act 1876 का इन्होंने पास किया Second Census जो पहला 1872 में हुआ था दूसरा यहां पे 1881 में हुआ है ना और इन्होंने Local Self Government की शुरुआत की थी 1882 में इसलिए Lord जो आपका रिपन है उन्हें basically Father of Local Self Government भी कहा जाता है ठीक है सो लिटन की हम बात कर रहे थे Lord Litton के टाइम में basically अलीगर कॉलिज की भी स्थापना हुई थी 1877 में और यह कुछ important point है eligibility age civil services में जो entry के लिए eligibility age है उसे 21-18 साल ला दिया गया था तो यह कुछ important points है Lord Rippon के बारे में आपको बता रहा था Lord Rippon के टाइम में क्या हुआ था कि 2nd census की शुरुआत हुई थी 1880 में और local self-government इन्होंने introduce किया था इसलिए इन्हें father of local self-government भी कहा जाता है और Ilbert Bill Right of Indian Judges to Trial European in Courts जिसे Ilbert Bill कहा जाता है यह बहुत important है यह इनके टाइम ही हुआ था Okay, so he was a liberal leader who wanted to grant more legal rights वो चाते थे कि भाई जो native Indians है उनको और ज्यादा जो legal rights है वो मिले और साथी साथ भाई यह चाते थे कि Indians अपने जो भी affairs है वो खुद से manage करना सीखें इसलिए local self-government की इन्होंने introduction इन्होंने किया था वर्ना कुलर प्रेस एक जो है वो Lord Rippan ने abolish कर दिया 1881 में ठीक है और पहली first factory act इन्होंने enact की थी 1881 में और यह तो मैंने आपको बताई दिया कि 21-18 वाला जो हुआ था यह मतलब लेटन और रिपन के उसमें हुआ था तो उसमें भी लेटन में भी हम इसको बोलते हैं और रिपन में भी इसे बोलते हैं इसलिए थोड़ा बहुत confusion कई बार रहता है तो उतना कोई आप सोचो मत इसके बारे में Lord Dufferin की अगर हम बात करें So Foundation of Indian National Congress 1885 क्योंकि यह 84-88 की बीच में थे Okay so Dufferin के टम में ही INC की शुरुवात हुई He established Imperial Service Corps जो की Indians के द्वारा headed था फिर तीसरा और आखरी Burmese War जो है Burmese और Britishers की बीच में जो लड़ी गई थी वह हुआ था और फिर पंजदे इंसिदेंट ऑफ 1885 तो यह कुछ important points है Dufferin के बारे में और फिर Lord Lansdowne So basically his career as Vice Roy was mainly focused on reforming the army, police, local government and the mint Okay so Indian Council Act 1892 पास ओन हुआ और 1892 का Factory Act पास हुआ, Age of Consent Act 1891 पास हुआ, Durand Commission की appointment इन्होंने की थी Okay so British India और अफगानिस्तान के बीच में जो boundary है Durand Line वो जो है define हुआ था Okay और यह जो Age of Consent Act 1891 इसने क्या किया था कि जो शादी की Age है, Marriable Age है उसको increase कर दिया गया था Okay, so यह कुछ important point है Lansdowne के बारे में, अब और एक last आज के lesson का Lord Elgin 2 Okay, so Elgin 1 देखा था, Elgin 2 है यह 1894 से 1899 तक, so वही जो मैंने आपको बताया कि भई इनके दुरान में दुनिया भर का जो भूक मरी और सूखा जो पढ़ रखा था फेमाइन, इंडियन फेमाइन 1896, 97 हुआ, जिसने की इतने लाग स्क्वेर माइल का जो एरिया है अफेक्ट किया और इतनी जाने ली, 10 लाग जाने ली, ठीक है, so फेमाइन कमिशन ओफ 1897, headed by Sir James Lyle was appointed, ठीक है और बबनिक प्लेग वस डिटेक्टेड इन बॉम्बे में हो गई थी, जिसमें की कई हजारों की मौत हुई थी, okay friends, so इसे हम फटाफट complete इसलिए कर रहे है, because ज़्यादा टाइम प्री के लिए है नहीं, तो जो भी important points हैं, आप देख लो, और कोशिश करो याद करने की, अगले lesson में हम और कुछ जो बाकी हैं, वाइस रोइस, उन ने देखा था, और next हम बात करेंगे, Lord Minto ये उतना ज्यादा important है नहीं, 1807-1813 तक ये थे, उसके पहले George Borloo भी थे, okay, so ये कुछ नाम बस आप व्याद रख लो, so, Treaty of Amritsar sign की गई थी, राजा रंजीत सिंग के साथ 1809 में, और साधी साथ Charter Act 1813 और East India Company Act 1813 जो है, pass on की गई इस पर्टिकुलर Minto के साशन में, ठीक है, Lord Hastings, okay, so Lord Hastings important है, basically Anglo-Nepalist war, जिसे गुर्खा war कहते हैं, okay, so गुर्खास ने Treaty of Sagali accept की थी, और due to his success, he was made Marquis of Hastings, ठीक है, so Treaty of Sagali के साथ ये लड़ाई खतम ही, third Anglo-Maratha war हुआ था, 1817, 1818, okay, so Maratha की पावर जो है, पूरी तरह क्राश की गई थी, और पेशवार शिप और जो भी सारी चीज़े हैं, बॉलिश कर दी गई थी, और Maratha's की सारी जो भी territories है, उनको annex कर लिया था, Britishers ने, और Bombay Presidency बनाई गई, ठीक है, so he confirmed the purchase of Singapore from Sultan of Johor by Sir Stamford Raffles in 1819, so उतना important है नी, फिर उसके बाद महलवारी system in Central India, Punjab and Western UP, okay, so रियोतव सेटलमेंट की introduction इनोंने की थी, मदरास Presidency में, okay, पहली coffee plantation हुई थी इनके जमाने में, okay, और उसी तरीके सी, basically, tea plantation भी हुआ था, okay, so ये सारी चीज़े हुई थी, और रियातवारी system मैंने आपको बता दिया, so आगे बढ़ते हैं, William Butterworth Bailey ये नाम है, 1828 से basically 3-4 मेने के लिए रहे थे, उसके बाद हम बात करते हैं, Lord William Bentic की, so ये 7 साल के लिए रहे, 1828 से 1835, ठीक है, so he was appointed the governor of madras, पहले इनको 1803 में governor of madras भी बनाया गया था, तो इनके बारे में कुछ important point देखते हैं, so his tenure was known as time of social reform, इनही के time में सती abolish हुई थी, 1829 में, okay, so ये बहुत ज्यादा important है, okay, और साथी साथ suppression of thuggy, okay, so thuggy वगेरा जो thugs का जो एक तरीके से कारोबार चल निकला था, उसको इन्होंने खतम करने का काम किया, so it contributed to the material welfare of the people, और साथी साथ suppression of female infanticide, okay, so female infanticide जो है बहुत ही horrible और heartless crime था, जो की civilized people भी करते थे, ठीक है, so उसको यहाँ पे खतम किया गया, okay, so ये बहुत ही ज्यादा important है, इसलिए William Bantic के tenure को social reform का time भी कहा जाता है, और charter act 1823 पास हुआ था, इनके time में, और East India Company अप ट्रेडिंग कंपनी ना रहके, पूरी तरीके से, पूरी इंडिया जो है East India मतलब एक तरीके से अब वो ट्रेडिंग कंपनी नहीं रह गई थी, अब वो यहाँ का, यहाँ की सरकार बन गई थी, ठीक है, English was introduced as a medium of higher education, और introduction of local languages in the lower courts, और English in the higher courts, ऐसी कई सारी चीज़ें, विलियम बेंटिक के शाषन में हुई थी, ठीक है, province of Agra create किया गया, annexation of Kurg, और कई सारे judicial reforms भी हुए थे, अब आगे बढ़ते हैं, Charles Metcalf, 1835 से 1836 रह, so Indian press liberation, इसलिए इने liberator of press भी कहा जाता है, तो बस यही एक important चीज़ थी, जो Metcalf के रीन में हुई थी, Lord Auckland की अगर बात करें, तो यह 6 साल तक 1836 से 1842 रहे, ओके, तो पहली Anglo-Afghan War और साथिसा Treaty of Lahore साइन की गई थी, और Lord Auckland ने ही Grand Trunk Road का construction की शुरुआत की थी, Calcutta से Delhi, और इनके period में ही शेर सा सूरी मार्ग को Grand Trunk Road के नाम से रीनेम किया गया था, ओके, यह important है, ओके, और एक Tri-Petite Treaty 1838 में साइन हुई थी between Ranjit Singh, Lord Auckland and Shah Suja of Afghanistan, so he also worked towards improvement of native schools and the expansion of the commercial industry of India, ठीक है, आगे बढ़ते है, Lord Allen Borough, so यह 2 साल तक थी, 1824 से 1844, annexation of Synth, ठीक है, Synth को इन्होंने अपने कबजे में किया, और, और कुछ अगर हम important point देखें हैं, तो he ended tolls and duties throughout Synth and Bahawalpur, तो यह उतना important नहीं है, James Napier को replace किया major outram से, so it's not that important, Allen Borough, okay, then William Wilberforce Bid, so यह एक महने के लिए थे, नाम बस थोड़ा बहुत देख लो, और Sir Henry Harding, okay, so Sir Henry Harding is one, basically, जो English education है, उसको public services के लिए essential qualification है, ऐसा इन्होंने Hardingay ने declare कर दिया, ठीक है, so Hardingay के टाइम में, जो है basically 1845 से 1846 में पहली Anglo sick war हुई, फिर उसके बाद Treaty of Lahore, 1946, Treaty of Amritsar, March 1846, sorry 1846, 1900 मैंने बूल लिया, और second Anglo sick war भी 1848 से 1849 के बीच में हुआ था, ये सारी कुछ important चीज़ें थी Hardingay के बारे में, ओके, अब अगले lesson में हम Lord Dalhousie से start करेंगे, Hello दोस्तो, so इस last lesson में, जो remaining viceroyce हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे, so let's continue Lord Curzon, so 1899 से 1905 तक Curzon थे, okay, so इनके time में ही इन्होंने ही, जो है, इनको ही मस्ती सूजी थी, कि भई, बंगाल का partition हम कर देते हैं, है ना, तो ये तो चना मुर्रा था, कि भई, ऐसी बार दो, तो इन्होंने कोशिश की थी, कि भई, Eastern Bengal, Assam, और Western Bengal में इसे बार दिया जाए, okay, so जो स्वदेशी movement and all चला था, और साथी साथ, University Commission, जिसे Relic Commission भी कहा जाता है, Sir Thomas Relic के, 1902 में इनोंने set up किया था, इसका काम ये था कि, जो इंडिया में universities हैं, जिनकी हालत खराब हो रही है, data you rate हो रही हैं, उनको देखना, उनके reasons को find out करना, okay, और इसी की तहत, इंडिया उनिवर्सिटी सेक्ट ऑफ 1904 लाए गया, ठीक है, Northwest Frontier Province established किया गया था, जो कि River Indus के अपर बेसिनों के एरिया को cover करता है, Calcutta Corporation Act 1899 का हुआ, Ancient Mountains Act 1904, ओके, और Imperial Cadet Corps, ICC, ये इनके कारिकाल में आया था, ठीक है, और साथी साथ, Imperial Agricultural Department, जो है, Lord Karzan के टाइम में सेट अप हुआ, और एक Department of Commerce and Industry सेट अप हुई थी, ठीक है, ये सारे चीज़ें कुछ हुई थी, करजन के टाइम में, और अब हम बात करते हैं, Lord Minto 2 की, Lord Minto 2 जो है 1905 से 1910 के टाइम रहे, और इनके टाइम में क्या हुआ था, कि Morale Minto Reforms, ठीक है, Morale Minto Reforms के जो Minto है, वो यही साहव है, ओके, सो Morale Minto Reforms, जो Indian Councils Act 1909 भी है, वो बहुत important act है, जिसके बारे में मैं already lesson बना चुका हूँ, तो वो आप देख लो, ये important है, Indian Press Act 1910 जो है, कुछ चाप रहे हैं, तो उनको बंद कर दो, उनका मुझ चुप करा दो, उन पर fine डाल दो, उन पर penalties डाल दो, सर सत्येंदर प्रसना सिन्ना, और Lord सिन्ना ऑफ राइपूर, वो सपॉइंटेड एस member in, जो Governor General Council, ठीक है, तो ये कुछ Lord Minto के टाइम का था, और Department of Education जो है, ठीक है, ये सारी चीज़ें, कुछ इनोंने, इनके टाइम में सेट अप हुई थी, और एक Indian Decentralization Committee, अपॉइंट किया गया था, एक Arundale Committee on Political Reforms, जो था, उसकी रिपोर्ड भी इनके टाइम में ही समिट हुई थी, Lord Hardingay 2 की बात करते हैं, 1910 से 1916 Hardingay थे, ओके, तो Capital जो है, Capital Delhi shift करने का जो फैसला था, भाई, Partition of Bengal ने क्या किया था, Partition of Bengal, Annualed the Capital shifted, basically to Delhi, ओके, तो Delhi दरबार organize किया गया था, to commemorate the coronation of George V, इनके टाइम में ही हुआ था, Capital of India जो है, Calcutta से Delhi shift हुआ था, इनके टाइम में, 1911 में, ओके, और जो Partition of Bengal है, उसको इन्होंने, खतम कर दिया, कि भाई, अब Partition of Bengal नहीं किया जा रहा, Annual कर दिया उसे, 1911 में, ओके, और डली conspiracy case, 1912, या फिर डली लाहूर conspiracy case, जिसे हम Harding गे bomb case भी कहते हैं, तो ये कुछ चीजें थी, Harding गे 2 के टाइम पे हैं, और एक गदर पार्टी, सो गदर पार्टी, 1913 में फॉर्म की गई थी, सोहन सिंग भकना द्वारा, इनके टाइम में ही था, 1915 में, Indian Independence Committee, जर्मनी में फॉर्म की गई थी, हिंदू महासभा का फॉर्मेशन हुआ था, मदन मोहन मालविय द्वारा, 1914 में, और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी भी जो है, स्टैबलिश हुई थी, वारानसी में, अंडर B.H.U. Act 1915, और First World War 1914 में हुआ ही था, यह आपको पता ही है, Lord Chemsford, तो यह स्पेलिंग थोड़ा सा सही कर ले ना, C.H.E.L.M.S.F.O.R.D. ओके सो 1916 से 1921 रहे, सबसे इंपॉर्टन तो इनका Montego Chemsford Reforms का, जो 1919 का Act है, और इनके टाइम में ही रॉलत कमिटी, रॉलत एक्ट और जलियावाला बाग और सारी चीज़े इनके टाइम में ही हुई थी, सत्यागरा मूवमेंट, ओके सो गांधी जी का जो है तिरे दिरे इंफ्लूएंस इंडिया में बढ़ रहा था, लखनौव सेशन एंड लखनौव पैक्ट ऑफ 1916, जिसमें क्या हुआ था, भाई इंडियन नैशनल कॉंग्रेस और आपका जो मतलब मुस्लिम लीग है, उनके बीच में एक अग्रिमेंट हुआ था, ओके तो ये सारी चीज़े लॉट चेम्सपॉर्ड के टाइम में हुई थी, ठीक है, खिलाफत कमीटी, खिलाफत मुवमेंट ये सारी चीज़ें हो रही थी, तो ये तो कंटेंप्ररी टाइप का लगेगा थोड़ा सा, और हंटर कमीशन एक हेड किया गया था, विलियम हंटर इनके हेड थे, तो ये हंटर कमीशन का ये काम था कि जो जलियाँ वाला बाग हुआ है, जर्नल डायर, उसके उपर इन्वेस्टिगेशन करना, तो ये पुरी तरीके से आईवाश एक दोखा था, होगा कुछ नहीं उसका, अब हम बात करते हैं, लॉर्ड रीडिंग की, लॉर्ड रीडिंग 1921 से 1926 तक थे, ट्रॉलत एक्ट, प्रेस एक्ट और जो भी सारी चीजें थी, उन्होंने इसको रिवोक किया, उसको खतम किया, देन राश्टिय स्वयम सेवक संग, आरेसेस जो है, आपको पता ही है आरेसेस, ओके सो 1925 में आरेसेस फाउंडेड ओन हुई थी, केशोव हेडगोवार द्वारा, विद अएम अफ अफ होल्डिंग इंडियन कल्चर एंड सिविलाजेशनल वेल्यूस, ली कमिशन अपॉइंट हुआ था 1923 में, जिसका काम ये था कि भाई, जो रेशेल कमपोजिशन है, सुपीरर पब्लिक सर्विस में उसको स्टड़ी करना, कम्यूनिस्ट पार्टी ओफ इंडिया के फॉर्मिशन हुई थी, दिसम्बर 1925 में, और काकोरी कॉंस्पिरेसी केस, जो काकोरी लूट जो कहा जाता है, वो हुआ था, रीडिंग के टाइम पर, फिर हम बात करते हैं, लॉर्ड एर्विन की 1926 से 1931 तक ये थे, तो साइमन कमिशन, और फिर गांधी एर्विन पैक्ट, और roundtable conference वगरे सारी चीज़ें हुई थी, नहरू रिपोर्ट आई थी 1928 में, civil disobedience movement जो था 1930 में, और साथी साथ, लॉर्ड एर्विन ने Indian Schools of Mines, जो की धनबाद में है, उसकी foundation की थी, to develop mining and geological sciences, दिपावली declaration 1929, तो ये साथी चीज़ें, इर्विन के टाइम पे हुई थी, और साथी साथ, First All India Youth Congress की meeting 1928 में हुई, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, Lord Wellington, ये भी 5 साल तक थे, Lord Wellington, Congress ने 1931 में, civil disobedience movement को फिर से resume किया, और Lord Wellington के ही orders में, महत्मा गांदी को, second phase of civil disobedience movement के, शुरू होने की जस्ट एक हफ़ते बाद अरेश्ट कर लिया गया, और अगले चार मेहने में, लगबग 80,000 लोगों को, जेल के बीचे भर दिया गया, communal award जो की, रामसे मकडॉनल्ड ब्रिटिश प्राइम निस्टर थे, उन्होंने अनॉन्स किया था, पूना पेक्ट हुआ था 1932 का गांधी जी और अमेटकर के बीच में, सेकेंड और थर्ड राउंटेबल कंफरेंस हुई थी, फिर मेजर अर्थक्वेक भिहार में 1934 में, और बर्मा एन एडिन वस सेपरेटेड फ्रॉम ब्रिटिश अंपायर इन 1935, ओके सेपरेशन ऑफ बर्मा फ्रॉम इंडिया हुआ था विलिंग्टन के टाइम पे, अब हम बात करते हैं लिनलिद गौफ की, ये 36 से 43 रहे और ये सबसे ज़्यादा बेसिकली, ये वस दे लॉंगेस्ट सर्विंग वाइसरोई, इस वन फे इनिशेल टास्क वस तो पूट गर्रमेंट ऑफ इंडिया एक तुनिसो पैंटीस, ओके सो उनिसो पैंटीस जो इनके कारेकाल से जस्ट एक साल पहले आया था, उसको अब ग्राउंड में लाकि इंप्लिमेंट कैसे करना है, उसका काम इनके ऊपर था, ठीक है, और ही हेल्ड प्रोविंशल इलेक्शन इन 1937, जिसमें की कॉंग्रेस पार्टी ने बहुत अच्छा परफोर्मेंस किया था, इस टेन्यर अलसो कोइंसाइड़ विद अस्टार्ट वर्ड वर्ड टू, ठीक है, और सुभास चंद्रव बोस वस पूट अंडर अरेस्ट इन 1940, और सब्सेक्वेंटल अंडर हाउस अरेस्ट दू पूर हेल्थ, और साथी साथ टू नेशन थियोरी जिन्ना ने, लेनलिद गोव की टेन्यूर में ही यह सारी चीज़ें हुई थी, ठीक है, और फिर क्रिप्स मिशन और यह सारी चीज़ें जो हुई थी लेनलिद गोव ही थे उस टाइम वाइस रॉय और तब यह सब चीज़ें आया था, ठीक है, तो पूर हैंलिग ऑफ बेंगाल फेमाइन ऑफ 1943 यह लॉड लेनलिद गोव के उपर एक बहुत बड़ा दाग रहा, कि भई इनोंने उसको, उस सिच्विशन को हैंडल इनोंने नहीं किया, नहीं कर पाई है, अब हम बात करेंगे लॉड वैवल की, सो 1944 लास 44 स्टार से 47 तक रहे, यही ग्रेट फेमाइन बेंगॉल 1943 फिर वैवल प्लैन, ओके सो वैवल प्लैन जो था वह बहुत इंपॉर्टेंट था, और वैवल प्लैन के बारे में आप थोड़ा सा यहां से पर सकते हैं, वैवल प्लैन के बारे में मैं एक लेसन वैसे भी अल्रेडी बनाने जा रहा हूँ, और उसके लावा वैवल का कुछ खास उतना योगदान चाहा नहीं, फिर हम बात करेंगे अगर वैवल की ही तो थोड़ा सा शिमला कॉन्फरेंस इनके टाइम पे हुई, उसके बाद यूके में गवर्मेंट चेंज हुआ था, कैबिनेट मिशन इंडिया में आया, और मुस् बिसिकली भारत को आजारी दे दी जाएगी 20 फरवरी 1947 को, है न जून 1948 से पहले फ्रीडम प्रवाइड करने का प्लैन था, अब आते हैं माउंट बेटन पे, सो माउंट बेटन ही थे, जो फाइनली इंडिया आजाद हुआ, ठीके सो उनके पास सबसे बड़ा इशू ये था कि भई ब्रिटिच गवर्मेंट से इंडिया को ट्रांसफर करना है पावर, और 1948 जून से पहले सारा कुछ जो है खतम करना है, और फिर मॉडरन हिस्टी खतम करने हैं, बिकोज यूपीएस्टी वाले थक चुके हैं, आर पढ़ पढ़ के, सो ही कंड़क्टे निगोशियेश नहीं, पार्टिचन प्लैन जो है अनाउंस किया 3 जून 1947 में, और फिर फाइनली भारत को और 15 अगस्त 1947 में आजादी मिली थी, ठीक है, तो पार्टिचन बिल जो है जून, जुलाई 1947 में इंट्रोड्यूस किया गया था, ब्रिटिश पार्लियमेंट में, जिसे इंटिग्रेशन में भी माउन बेटन ने अच्छा कासा रोल निभाया था, जो आपने सुना होगा, जूनागड वगएरा वगएरा, जम्मू कश्मीर, हैदराबाद, जूनागड ये सारी चीजें जो इंडिया पाकिस्तान के बीच में, कश्मीर अभी तक बनी रखा है, ब इसके बाद ये पोस्ट खतम हो गई थी, ठीक है, so he was the first Indian to be appointed as the governor general of India, before this he was the first governor of West Bengal, और उसके बाद इनों ने जवाहलाल नहरू की cabinet भी जोईन की, 1950 में, ये cabinet minister भी थे, बिना किसी portfolio के, और उसके बाद ये home minister भी बने, ओके फ्रेंस, तो कैसा लगा, आपको ये वाइस रोया and their contributions का series आप मुझे बताईए, okay, so thanks for watching this, have an awesome day.